Hi guys, welcome to online fashion designing course. मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ 38 साइज़ की Perfect fitting का ब्लाउज़। बहुत जन को ब्लाउज़ सिलने का बहुत इजी हो जाता है, बट फिटिंग का करने समय आपको बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज आते हैं। तो वो क्यों आ रहा है और उसको कैसा सॉल्व करना है, ये सब हम ये वीडियो में देखेंगे। मैं ब्लाउज़ सिल के रेडी रखा है, ये देखो। पहला हाथ और हाथ सीधा रखो, फिर नीचे कमर की तरफ आ जाओ। ये कमर की तरफ पहला सीधा एक मार्क करो, क्योंकि आपको फोल्डिंग करना है। मैं अभी तक फोल्डिंग नहीं किया। अभी ये साइड में भी वैसे ही हाथ हाथ इक्वल रखो, फिर आपका छाती का भाग और छाती का भाग इक्वल रखो, फिर कमर के साइड आ जाओ, उधर भी एक लाइन दे दो। अभी ये लाइन को स्केल से सीधा एक लाइन मार के दे दो, ताकि आपको फोल्डिंग करने समय पता होना चाहिए। आपको स्केल का ज़रूरी नहीं रहेगा तो भी आप डायरेक्ट भी सिल सकते हो। ये देखो, मैं डायरेक्ट सिलाई कर रही हूँ। आपको मेरा चैनल में कुछ डाउट रहेगा तो मुझे नीचे ज़रूर कमेंट करो, आपका कमेंट को मैं रिप्लाई करेगी। आपको टेलरिंग का मटेरियल चाहिए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ, वो लिंक क्लिक करके चेक करके ले लो। ये सीधा सिलाई करके ले लो। ये देखो, सिल के रेडी हो गया है। पहला आपको विदाउट मेजरमेंट सिलाई करना है। अभी आपको कॉर्नर पे एक सिलाई करना है। ये सिलाई आपके लिए कपड़ा पैक करने के लिए ही सिलाई कर रहे हैं। अभी इसमें कुछ मेजरमेंट मैंने कुछ नहीं लिया। ऐसे ही बाजू वाला साइड को भी सिंगल सिलाई, वो कॉर्नर पे एक सिलाई मार के रखो।
अभी ये सिलाई हो गया। ये सिलाई होने के बाद फिटिंग का मेजरमेंट्स लेना है। फिटिंग का मेजरमेंट में पहला मेजरमेंट हमारा हाथ होता है। हाथ के लिए मैं छः इंच लेने वाली हूँ। पहला हाथ को सीधा ऐसा पकड़ के हाथ से ऊपर से नीचे तक छः इंच ले लो, इसमें एक मार्क करो। हाथ का मार्किंग होने के बाद हमको छाती का मार्किंग करना है। ये देखो, छाती के लिए हमारा बटन पट्टी है ना, बटन पट्टी से पकड़ के खींचो, कितना खींच सकते हो उतना। हमारा छाती का मेजरमेंट खींच के 38 था, वो 38 को 4 से डिवाइड करेगा तो हमको मिलेगा 9.5। वो 9.5 इंच हम इधर छाती में मार्क किया है। अभी कमर का मार्किंग करना है। कमर का मार्किंग अभी ऊपर कैसा 9.5 था, उसमें से एक इंच कम करके आपको रखना है 8.5। अभी इसमें एक मार्किंग दे दो। अभी लेफ़्ट साइड में मेजरमेंट करना है। लेफ़्ट साइड में भी मेजरमेंट सेम है। छः इंच में एक मार्किंग, साढ़े नौ में एक मार्किंग, साढ़े आठ में एक मार्किंग, सेम वैसे ही मार्किंग करके दे दो। इसमें भी सेम वैसे आपको बटन पट्टी से ही टेप को पकड़ के टेप को खींच कितना खींच सकते हो उतना खींच के उधर से बराबर 9.5 इंच मार्क करना है। अभी नीचे साढ़े आठ। अभी ये सब पॉइंट्स को मिला के किधर किधर मार्क किया उधर से पूरा मिला के स्केल से एक लाइन देना है। वो लाइन एकदम आपका परफेक्ट में आ ही जाएगा। आपको लाइन किधर इधर उधर भी नहीं आएगा, एकदम पॉइंट टू पॉइंट आपको मिल जाएगा।
अभी इसको स्केल से लाइन डालने के बाद आधा इंच छोड़ के बाजू में एक लाइन ड्रॉ करना है, वैसे ही वापस आधा इंच छोड़ के और एक लाइन ड्रॉ करना है। तीन लाइन हमेशा तीन सिलाई आपका ब्लाउज में होना ही चाहिए। पहला सिलाई होता है वो आपका एग्जैक्टली बॉडी मेजरमेंट है, बाजू में आधा आधा इंच में दो सिलाई होना चाहिए। अभी ये लाइन को सीधा सिलाई करके लेके आ जाओ। आपको मेरा चैनल अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक करो, कमेंट करो, आपको फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। दोनों साइड में भी सिलके हो गया। हमारा ब्लाउज़ का फिटिंग देखेंगे कैसा आया करके। कपड़ा को पीछे साइड टर्न करके देखो। ये देखो हो गया हमारा फिटिंग का लाइन। देखो कितना Perfect fitting आया करके। ऐसे आपको भी फिटिंग करना रहता है। और आपका फिटिंग इधर उधर जाने का एक ही रीज़न हो सकता है, आपका शोल्डर। शोल्डर कभी-कभी आप कम कर सकते हो, कम रख देते हो, इसके वजह से वो आपको फिटिंग में नहीं बैठेगा। शोल्डर बराबर रखेगा तो आपका Perfect fitting में ब्लाउज बैठ जाएगा। हो गया हमारा 38 size blouse fitting. मेरा चैनल अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, Subscribe करो। ऐसे मुझे सपोर्ट करो ताकि मैं ऐसे ही इजी वीडियोस आपके लिए लेके आ सकती हूँ। Thanks for watching. Stay connected with BS designer.